हेलो एबरीवन, वेलकम टू स्किल आईक्यू, स्किल आईक्यू में आपका स्वागत है, तो नाउन यानि कि अपना चैप्टर नमबर थर्ड, चलिए स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहला जो टोपिक होता है वैसे गरामर का, वो हमारा नाउन ही होता है, मतलब सीखना तो यह पुरानी चीज़ें हैं, बट फिर भी हमें करनी पड़ेंगी, कि जो नाउन होता है, वो किसी भी वस्तू को, किसी भी व्यक्ती को, उसकी क्या क्वालिटी है, कैसी वो चीज है, क्या एक्शन है, कैसी कंडिशन में है, इस सब चीजों को हम जो है क्या कहते हैं, is the name of a person, place, thing, quality, condition or action तो जसे यहाँ पर परसन की बात करेंगे तो मुकेश हो गया प्लेस की बात करेंगे तो पटना हो गया तिंग की बात करेंगे तो पैन हो गया वैसे अबस्ट्रेक्ट नाउन में गिनते हैं हम इसको condition की बात करेंगे तो illness हो गया और action की बात करेंगे तो movement हो गया फिर यह एक table है screenshot ले लीजिए अगर नहीं लेना है तो PDF जो है आप टेलिग्राम ग्रूप से डाउनलोड कर लीजिए ठीक है तो यहाँ पर noun है noun के दू पार्ट होते हैं countable and uncountable और countable के हमारे तीन पार्ट होते हैं proper noun, common noun and collective noun और जो हमारा uncountable होता है उसके भी दो पार्ट होते हैं एक तो material होता है और एक abstract होता है जिसमें qualities वगरा को गिना जाता है उसके बार next जो type है या बाते हैं हम उनको बारी बारी देखते हैं सबसे पहले हम countable noun के इसको कहते हैं the nouns which can be counted ऐसा word या ऐसी चीज या ऐसा नाम जिसको गिना जा सकता है हम उसको countable noun कहते हैं और इसमें हम तीन nouns को हमने include करते हैं जैसे कि proper noun में the noun which denotes a proper person, please or thing proper person like binay, proper place means Mumbai, proper thing means Ramayna मतलब जो किसी भी proper व्यक्ति का नाम लेते हैं, किसी भी proper place का नाम लेते हैं या फिर किसी भी proper चीज का नाम लिया जाता है तो वो नाम, वो जो हमारा noun होता है उस type के हम noun को क्या कहते हैं proper noun होता है और proper noun को countable noun में गिनते हैं दूसरी बात common noun common noun हमारा क्या होता है the noun which denotes common persons, places or things मतलब ऐसा noun होता है जो denote करता है किसी भी common person को किसी भी common place को, किसी भी common thing को common person like woman कह सकते हैं common place like school कह सकते हैं common thing like table कह सकते हैं तो यह table, woman, man, town, book, table, sorry, school यह सब जो है हमारे क्या है common noun के जो है examples हैं और देखें इनको count भी किया जा सकता है इसलिए countable noun में भी इनको डाला गया है ना तो यह चीज भी हमने भूलनी नहीं है दूसरी बात यह ऐसे common noun होते हैं या name होते हैं जिनको क्या किया जा सकता है count किया जा सकता है ठीक है next और third जो है हमारा noun होता है collective noun the noun which denotes a group of persons सबसे पहले इस चीज को याद रखना है a group of persons या फिर other creatures and collection of things यहाँ पर ये तो चीज इंपोर्टन है collection of things तो यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर group of persons की बात करें तो a crew of sailors यहाँ पर जो crew word है ना यह हमारा क्या होता है collective noun होता है ठीक है जैसे कि a class of students तो यहाँ पर क्या होता है class जो है हमारा क्या होता है एक collective noun होता है तो इसमें इस परकार के nouns में जो group of person होते हैं यह जो है क्या होते हैं यह हमारे इसी परकार के नाम होते हैं उसके बाद हम बात करते हैं अपने collection of things की जैसे की a bunch of flowers तो यहाँ पर bunch जो है हमारा क्या है एक collective noun है बंच मतलब गुच्छा है ना किसका flowers का तो इस तरीके से यहाँ पर समझने वाली एक और चीज है यह पूरा एक phrase होता है यह उसमें मिलता है और दूसरी बात जो जिस चीज का वो गुच्छा होता है वो जो है plural noun के रूप में use किया जाता है इस चीज को भी बड़े अच्छे तरीके से हमें समझना होगा तो यह हमारी तीन चीज है जो थी यह countable noun के तहट हमारी गिनी जाती थी और अब हम बात करते हैं uncountable noun की तो countable noun जिनको गिना जा सकता है और uncountable noun जिनको गिना नहीं जा सकता the nouns which cannot be counted जैसे की gold है जैसे की water है जैसे की oil है जैसे की honesty है इनकी quality, quantity इन सब चीजों में जो है इनको मापा तूला जा सकता है बट इनको count किया नहीं जा सकता इसमें हम material noun और abstract noun इन दोनों nouns को जो है हम इसमें सामिल कर सकते हैं material noun में the noun which denotes materials मतलब कोई भी material है कोई भी पदार्थ है उसको हम जो है किसमें गिनते हैं material noun में गिल दे abstract noun में जो है किसी चीज की quality condition, action इन सब चीजों को जो है abstract noun में गिना जाता है जैसे की the noun which denotes quality, condition, or action for example pride है for example wisdom है childhood है humanity है bravery है इनको आप क्या कर सकते है इनका qualities होती है किसी भी human being की या फिर किसी भी creature की तो यहां पे हमारी जो चीजें हैं ये खतम हो जाती है हमने noun पढ़ा क्या होता है इसके पांच जो है types पढ़े उसमें दो types इसके main होते है countable और uncountable ठीक है उसमें countable में 3 होते है कौन कौन होते है uncountable में 2 होते है कौन कौन होते है किस तरीके के words को इन में सामिल किया जाता है यहां पे हमें collective noun के जो है क्या दे रखे हैं examples दे रखे हैं जैसे कि crowd of people तो यहां पे crowd जो word है वो collective noun का word है ठीक है तो इस तरीके से ये जो चीजें हैं हमें दी गई हैं यहां पे इनको हम जो है skip करेंगे आप PDF में इनको पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं हम जो है दूसरी जो important चीज है ना उन पे जाते हैं देखिए क्या है some important abstract nouns for example अगर आप बात करेंगे common noun से abstract noun कैसे बनाते हैं एक दो पर बता देता हूँ जैसे friend हो गया ठीक है यहां पे हो गया friend तो friend के बाद अगर मैं s-h-i-p friendship अगर आप कहेंगे तो ये एक abstract noun है अगर friend कहेंगे तो ये हमारा एक common noun है यानि के बनते हैं और विपरीत भी बन सकते हैं मतलब abstract noun से common noun भी बन सकते हैं तो फिर हमें जो है काटना पड़ेगा क्या देखिए दो चीज़ें होती है एक तो होता है prefix और एक होता है suffix ठीक है परिफिक्स होता है word के पहले ठीक है और suffix होता है word के बाद में ठीक है तो परिफिक्स या suffix लगा कर जो है इन चीज़ों को बनाया जा सकता है फिर adjective से किस तरीके से abstract noun बनाया जा सकता है for example slave है slave जो है एक adjective है ठीक है तो इससे हम कैसे बना सकते हैं उसके बार next जो point है यहां पे verb से भी आप जो है क्या कर सकते हैं abstract noun बना सकते हैं for example please है please, pleased, pleased सबसे पहले तो आप verb जहां पे भी आता है उसका second and third form आपको पता होना चाहिए अगर अंजाना verb है तो आप उसका पता करें, google से, book से कहीं से भी आप पता करें पता जरूर करना चाहिए तो देखे, please है pleasure, please से हमारा क्या बनता है pleasure, और pleasure क्या होता है वैसे तो हम इसको adjective के रूप में भी यूज करते हैं, बट यहां पे abstract noun की बात चल रही है तो हम pleasure को क्या कहेंगे की pleasure हमारा क्या है एक abstract noun है तो यह था हमारा noun का chapter और यह chapter हमारा खतम हो चुका है एक दो exercises के वीडियो भी हम यहां से जरूर डलना चाहेंगे, जिनको बोर्ड पे ना कर सकेंगे, उनको यहां पे करना जो है, सही रहे का जैसे बोर्ड पे हम अपने जो है, common error को जो है, हम बोर्ड पे जरूर आपको करवाना चाहेंगे, तो यहां पे कुछ exercises को हम जो है, ऐसे ही screen record में जो है, बनाएंगे या करेंगे पहले की तरह, तो thanks for watching thank you so much, यह जो video है, rules only है, तो हम आगे exercise लेके आएंगे तो thanks for watching, thank you so much, मिलेंगे next part में